दोस्तो यदि आप रसोली की समस्या से परेशान है तो नीम का पेड़ आपके लिए किसी वर्दान से कम नहीं है वैसे तो नीम के पेड़ का परियोग करके हम अंगिनत बिमारियों को ठीक कर सकते हैं लेकिन आज की इस वीडियो में हम बताएंगे कि कैसे आपको नीम के पेड़ का परियोग करना है जिससे आप अपनी रसोली की समस्या को हमेशा के लिए खतम कर सकते हैं तो नमस्कार दोस्तो मैं परविन गरेवाद स्वागत करता हूँ आपका अपने यूटूब चनल माई हिरोज हेल्थ पे और रसोली को कैसे ठीक करें नीम के परियोग से जानने के लिए हमारे इस वीडियो को आखिर तक पूरा देखें तो दोस्तो अब बात करते हैं कि नीम के पेड़ का कैसे परियोग करना है दोस्तो आप नीम के पेड़ की किसी मोटे तने का टुकड़ा लेजिए अब इस टुकड़े को पत्थर पर धिस लेजिए पानी के साथ और इसका मोटा मोटा यानि की गाढ़ा लेप तयार केजिए अब इस लेप को अपनी रसोली पर लगाएं जितना मोटा लेप लगाएंगे और जितना गाड़ा लेप लगाएंगे उतना ही जादा फाइदे मन्द रहेगा तो दोस्तो एक दिन लगाने से कुछ नहीं होगा, आप लगातार डेड़ से दो महीने तक इस लेड़ को अपनी रसोली पर लगाएं, लगातार ऐसा करने से आपको फाइदा होगा और आप अपनी रसोली को जड़ से खतम कर सकेंगे, तो एक बारा आप इस परियोग को जरू बैक पेन या फिर जोइंट से जुड़ी हुई किसी परकार की कोई समस्या है तो एक बार आप हमसे कॉंटेक्ट जरूर करें हम आपकी समस्या का बिना किसी दवाई के सोल्यूशन करेंगे इसी के साथ दोस्तों यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करे से शेयर करें और हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना बुलें